हालो दोस्तों नमस्कार मैं डाक्टर रजीत कुमार आज मैं आपको कैलूरिया विजीज के बारे में बताना चाहता हूं जादा करके बारे में ही होने के सिखायत मिलती है और न की चाड में ही होने के सिखायद होती है इसमें पिशाव दूद की तरह सफेद होता है, आने की केलियरिया बिमारी में पिशाव दूद की तरह सफेद होती है, इसके कारण बिक्नेस ज़्यादा आती है, आने की कमजोरी ज़्यादा आती है, ठकावट ज़्यादा आती है, भूख कम लगती है, सुष्ती ज़्यादा रहती है, और बच्चे हमेशा लेटे हुए रहते हैं, स्वेए हुए रहते हैं, और मीठा खाने के प्रसंद करते हैं, कि अगर से कैथ है आने की पिषावव दूध्ध जैसा सफेद हो तो ऐसा डिजी एगर आया हुआ है आने की नच्छन आया हुआ है तो कवरानी की कोई बात नहीं है कि अच्छी मेडिस्टींस है स्वरपर्थम अगर ऐसा सिखायत है किसी बच्चे में या बड़े आदमी में तो हमीयोपैथिक मेडिस्चींस उनको देनी की सलाथ दी जाती है और हमेजोपैथिक में बहुत अच्छी मेडिसिन्स है पहला मेडिसिन्स है भायोला ओडिरेटा क्यूं आनि की भायोला ओडिरेटा क्यूं आधे कप पानी में दस-दस बुंद तीन बार देने से इस शिकायत दूर हो जाती है इसके साथ साथ इसका कंप्लामेंटरी मेडिसिन्स है आनिकी सहायक दवाईया है एसिट फॉस एसिट फॉस दो सो नंबर की दवा शुबह शाम शुबह साम चलानी चाहिए तो कैलूरिया का जो शिकायत है वो दूर हो जाती है और अगर किसी बच्चे को कैलूरिया के साथ साथ अगर बार्म का शिकायत हो अनिकी कीडा का शिकायत हो गोल किर्वी फिता किर्वी टेप मार्म का जो शिकायत है और उसके साथ साथ कैलूरिया का सिकायत हो तो इस मेडिसीन के साथ साथ भैला ओडिरेटा मदर टिंचर के साथ साथ का इसीज़ फार्स दो सो नंबर के साथ साथ उस बच्चे को या बड़ी आदमी को सीना दो सो नंबर की दवा दीन भर में एक खुराक आणिक वन डेवुज डेली देने से कैलूरिया का सिकायत पूरी तरह से ठीक हो जाती है और बार्म का जो शिकायत है वह भी दूर हो जा अगर सिकायत है कलीरिया का सिकायत है आने की पिशाओं में दूद जैसा सफेद कलर का आना तो घवराने की क्योई वात नहीं है चिंदा करने की वात नहीं है हम यह पैथी में बहुत अच्छी मेडिस्चिंस है भैलो अडे रोटा मगर टिंचर आनि की भैलो अडे रोटा क्यू आधे कप पानी में दस दस भूंद तीन बार देने शे और उसके साथ साथ एस ऑस दो सो नंबर की दवा परडे वन डोज डेली लेने से और अगर उसका साथ वार्म का सिकायत हो किरे का शिकायत हो तो सीना दो सो नंबर की दवा शुवा साम लेने से कैलियूरिया का जो सिकायत है यो पूरी तरह से ठीक हो जाती है ठेंक्यू दोस्तों नमस्कार